हेलो हाय एवरीवन, आज अपन यहाँ पे पढ़ेंगे एनाटॉमी फिजियोलॉजी का एक बहुत ही ज़्यादा इम्पोर्टेंट यूनिट। और अपने यूनिट का नाम यहाँ पे क्या रहेगा, तो यूनिट का नाम यहाँ पे रहेगा blood. कंप्लीट इस यूनिट को आज अपन यहाँ पे पढ़ने वाले हैं। मैं पूरी कोशिश करूंगा कि एक वीडियो के अंदर ये पूरी यूनिट आज अपनी कवर यहाँ पर हो जाए। काफ़ी बड़ा वीडियो यहाँ पर होने वाला है, आपको पूरा इसको अच्छे से देखना है। तो शुरू करते हैं यहाँ पर आज के अपनी एक इम्पोर्टेंट यूनिट, और यूनिट का नाम रहेगा blood. काफ़ी अच्छी यूनिट है, एग्जाम के अंदर कई बार आपसे क्वेश्चन पूछा जाता है, जैसे कई बार फंक्शन पूछ लिए जाते हैं blood के, या फिर कभी कभार आरबीसी का क्वेश्चन आ जाता है। नेक्स्ट कभी कभार ब्लड ग्रुप का क्वेश्चन पूछ लिया जाता है। इसके अलावा कई बार blood क्लोटिंग की मैकेनिज्म पूछ ली जाती है। कई सारे क्वेश्चन पूछे जाते हैं। तो आज अपन यहाँ पे कोशिश करेंगे कि इस पूरी क्लास के अंदर अपन पूरे blood वाली यूनिट को कवर करके चलें। शुरू करता हूँ यहाँ पे इंट्रोडक्शन से, और देख सकते हो यहाँ पे इंट्रोडक्शन के अंदर देखिएगा blood क्या है, एक प्रकार का लिक्विड कनेक्टिव टिश्यू होता है। आपको पता है जब अपन टिश्यू पढ़ते हैं और वहां पे एक टिश्यू आता है कनेक्टिव टिश्यू। भाई जब टिश्यू आप पढ़ते हो तो आपको पता है टिश्यू चार टाइप के होते हैं। सबसे पहला होता है एपिथेलियल टिश्यू, एपिथेलियल टिश्यू के बाद नेक्स्ट आता है कनेक्टिव टिश्यू, नेक्स्ट आ जाएगा मस्कुलर टिश्यू और लास्ट आता है नर्वस टिश्यू। जब आप कनेक्टिव टिश्यू पढ़ते हो वहां पे आपको बताया जाता है कि अपनी बॉडी में सबसे ज्यादा पाए जाने वाला टिश्यू होता है और उसका एक सबसे ज्यादा फेवरेट एग्जाम्पल कौन होता है, blood होता है। यहाँ पे क्या दे रखा है कि blood क्या है, एक प्रकार का लिक्विड कनेक्टिव टिश्यू होता है और जिसके अंदर क्या पाई जाती हैं, जिसके अंदर blood सेल्स पाई जाती हैं और एक फ्लूइड पाया जाता है, मैट्रिक्स पाया जाता है, जिसे अपन क्या बोलते हैं, प्लाज्मा बोल सकते हैं। तो यहाँ पे अपन इतना समझ सकते हैं, और वो अपन क्या समझेंगे कि अपनी बॉडी के अंदर भाई जो blood पाया जाता है उस blood के अंदर दो इंपॉर्टेंट कंपोनेंट पाए जाएंगे। एक तो क्या होता है, blood सेल्स पाई जाती हैं, और दूसरा कंपोनेंट क्या होता है, blood प्लाज्मा उसके अंदर पाया जाता है। नेक्स्ट वन बात करेंगे blood क्या है, एक प्रकार का बॉडी फ्लूइड होता है जो रन करता है अपनी बॉडी के अंदर, ऑल ओवर बॉडी के अंदर रन करता रहता है। नेक्स्ट वन एक वर्ड है हीमेटोलॉजी। देखो जब अपन क्या करते हैं, साइंस की ब्रांच के अंदर blood की स्टडी करते हैं या उसके रिगार्डिंग उसकी जो बीमारियां हैं उसकी अपन स्टडी करते हैं, तो उसे क्या कहा जाता है, हीमेटोलॉजी कहा जाता है। नेक्स्ट वन, blood अपनी बॉडी के अंदर टोटल कितना, सात से आठ परसेंट पाया जाता है टोटल बॉडी वेट का। एक पर्सन का जितना बॉडी वेट होगा उस टोटल बॉडी वेट का क्या होगा, सात से आठ परसेंट पोर्शन क्या होता है, blood पाया जाता है। ये आपको पता होना चाहिए।
ठीक है, इतना हो चुका है। नेक्स्ट वन यहाँ पे आ जाते हैं और नेक्स्ट अपन यहाँ पे पढ़ेंगे प्रॉपर्टीज ऑफ blood के बारे में। सबसे पहला कलर देख लेते हैं। तो जो आर्टरी के अंदर पाए जाने वाला blood है, आपको पता है आर्टरी के अंदर जो blood होता है वो कैसा होता है, ऑक्सीजनेटेड blood होता है। वहीं पे वेन के अंदर जो blood पाया जाता है वो कैसा होता है, डीऑक्सीजनेटेड blood होता है। अब देखो आर्टरी के अंदर जो blood पाया जाएगा वो कैसा होगा, ब्राइट रेड कलर का होता है। वहीं पे वेन के अंदर पाए जाने वाला blood कैसा होगा, डार्क रेड कलर का blood पाया जाता है। वॉल्यूम की बात कर लेते हैं। अभी अपन ने देखा था कि टोटल बॉडी वेट का सात से आठ परसेंट हिस्सा क्या होता है, blood होता है। नेक्स्ट वन पीएच की बात कर लेते हैं। blood की पीएच कितनी होती है, सात पॉइंट तीन पांच से सात पॉइंट चार पांच blood की पीएच होती है। नेक्स्ट वन बात कर लेते हैं टेम्परेचर की। तो टेम्परेचर कितना, अड़तीस डिग्री सेल्सियस या क्या एक बार बोल सकते हैं हंड्रेड पॉइंट फोर डिग्री फ़ारेनहाइट क्या होता है, blood का टेम्परेचर होता है। नेक्स्ट वन विस्कोसिटी की बात कर लेते हैं। देखो विस्कोसिटी क्या होता है, सबसे पहले उसकी बात कर लेते हैं। विस्कोसिटी का मतलब अपन हिंदी में समझ सकते हैं पतलापन से। क्या, पतलापन से। तो यहाँ पे देखिएगा एज कंपेयर क्या होता है, फाइव टाइम मोर विस्कस होता है। मतलब यहाँ पे गाढ़ा, यहाँ पे अपन ने देखा क्या गाढ़ापन, यहाँ पे अपन ने देख लिया कि पतला कौन रहेगा, वाटर रहता है। तो वाटर की तुलना में पांच टाइम क्या होता है, ये उससे ज्यादा विस्कस होता है, मतलब गाढ़ा पाया जाता है। क्यों होता है, क्योंकि blood के अंदर blood प्लाज्मा पाया जाता है, प्लाज्मा प्रोटीन्स पाई जाती हैं, डब्ल्यूबीसी पाई जाती है, ये सारी की सारी चीजें पाई जाती हैं, इसलिए ये पानी की तुलना में पांच गुना ज्यादा क्या होगा, गाढ़ा होता है। समझ में आया? ये पांच प्रॉपर्टीज के अपन ने यहाँ पे बात कर ली। नेक्स्ट वन अपन यहाँ पे आ जाते हैं और नेक्स्ट पढ़ते हैं फंक्शन ऑफ blood के बारे में। सबसे पहला फंक्शन देखते हैं ट्रांसपोर्ट ऑफ रेस्पिरेटरी गैसेज। तो देखो आरबीसी के अंदर क्या होता है, आरबीसी के अंदर हीमोग्लोबिन पाया जाता है और हीमोग्लोबिन क्या करता है, ऑक्सीजन को कैरी करता है। आपको पता है एक हीमोग्लोबिन का मॉलिक्यूल है वो चार ऑक्सीजन को बाइंड करके चलता है। From the lungs to the tissue. अब ये क्या करेगा, जो हीमोग्लोबिन है जो आरबीसी के अंदर पाया जाएगा, जो ऑक्सीजन है उसको लंग्स से टिश्यू तक ले जाने का काम करता है। और इसके अलावा अपनी बॉडी में जो सी ओ टू बनेगा अपने टिश्यू में, उस सी ओ टू को लंग्स के द्वारा बाहर के एयर में डालने का काम करता है। तो पहला काम blood का transport of respiratory gases. Next आ जाएगा एक्सक्रिएटरी फंक्शन। अब various waste product of the tissue metabolism are carried out by the blood to the excretory channel, kidney, skin, lungs. यहां पे क्या बताया गया कि अलग-अलग टाइप के जो वेस्ट प्रोडक्ट होते हैं, जब अपने शरीर में क्या होता है, सेल्स या टिश्यू का मेटाबॉलिज्म होता है, तो जब सेल्स या टिश्यू का मेटाबॉलिज्म होता है देन वहां पे क्या होगा, अपने blood के अंदर कई सारे एक्सक्रिएटरी चैनल्स पाए जाते हैं, जैसे कि किडनी हो गया, स्किन हो गया, लंग्स हो गया, ये सारे के सारे चैनल क्या करते हैं, जितना भी टिश्यू या सेल का मेटाबॉलिज्म होने के बाद जो वेस्ट प्रोडक्ट बनता है उस वेस्ट प्रोडक्ट को इन चैनल्स के द्वारा अपने शरीर से बाहर निकाल दिया जाता है। तो नेक्स्ट फंक्शन क्या होता है, एक्सक्रिएटरी फंक्शन होता है। नेक्स्ट अपन यहाँ पे बात कर लेते हैं और नेक्स्ट फंक्शन होता है न्यूट्रिशनल फंक्शन। तो देखो डाइजेशन के बाद जो एंड प्रोडक्ट बनता है उसको एब्जॉर्ब कर लिया जाता है, किसके द्वारा, डाइजेस्टिव ट्रैक के द्वारा, और उसको ट्रांसपोर्ट कर दिया जाएगा अपने blood के द्वारा। समझ में आया? न्यूट्रिशनल फंक्शन होता है अपने blood का, मतलब डाइजेशन की प्रोसेस होती है, डाइजेशन की प्रोसेस के बाद क्या होता है, एंड प्रोडक्ट बनता है और उस एंड प्रोडक्ट को एब्जॉर्प्शन कर लिया जाता है अपने डाइजेस्टिव ट्रैक के अंदर और बाद में उसका ट्रांसपोर्टेशन होता है blood के द्वारा। नेक्स्ट फंक्शन होता है फोर्थ नंबर का एसिड बेस बैलेंस का। तो देखो अपने blood की नॉर्मल पीएच कितनी होती है, 7.4 इसकी नॉर्मल पीएच होती है। और blood के अंदर अलग अलग टाइप के क्या पाए जाते हैं, बफर पाए जाते हैं, जो क्या काम करते हैं अपने blood के अंदर यहाँ पे अगर किसी भी तरीके से वहां पे क्या होगा, हाइड्रोजन आयन का कंसंट्रेशन बढ़ेगा तो कहीं ना कहीं क्या होता है, आपको पता है जैसे हाइड्रोजन आयन बढ़ेगा अपने को पता चल जाएगा कि जो, जो भी फ्लूइड है वो एसिडिक मीडियम की तरफ जा रहा है या फिर वो बेसिक मीडियम की तरफ जा रहा है, ये अपने को पता चल जाता है। तो यहाँ पे देखिएगा blood के अंदर पीएच कितना होता है, नॉर्मल 7.35 से 7.45 होता है, बट एक एवरेज क्या होता है, 7.4 होता है। तो blood एक तरीके से बफर की तरह काम करता है, मतलब अपनी बॉडी में हाइड्रोजन आयन की कंसंट्रेशन को मेंटेन करने का काम करता है। नेक्स्ट फंक्शन आ जाएगा ट्रांसपोर्ट ऑफ हार्मोन्स। देखो हार्मोन्स क्या होते हैं, सिक्रेट कर दिए जाते हैं अपने एंडोक्राइन या डक्टलेस ग्लैंड के द्वारा। आपको पता है जो हार्मोन्स होते हैं उन हार्मोन्स को किसके द्वारा सिक्रेट किया जाता है, एंडोक्राइन ग्लैंड्स के द्वारा। और एंडोक्राइन ग्लैंड को क्या बोला जाता है, डक्टलेस ग्लैंड बोला जाता है। और वो डायरेक्टली हार्मोन या एक प्रकार से क्या होता है, केमिकल सबस्टांस होता है हार्मोन, और उसको डायरेक्टली कहाँ पे डालती हैं ये ग्लैंड्स, अपने blood के अंदर डाल देती हैं। फिर blood क्या करता है, उसको कैरी करता है उसके टारगेट ऑर्गन तक। तो नेक्स्ट यहाँ पे फंक्शन क्या होता है blood का, कि blood अपनी बॉडी में हार्मोन का ट्रांसपोर्टेशन करवाने के अंदर हेल्प करता है। नेक्स्ट वन यहाँ पे बात कर लेते हैं और नेक्स्ट फंक्शन आ जाएगा प्रोटेक्शन ऑफ डिफेंस का। मतलब अपनी बॉडी में क्या होता है, डब्ल्यूबीसी पाई जाती है, white blood सेल पाई जाती हैं, जो क्या करती हैं, अटैक करती हैं। जैसे ही क्या होगा, अपनी बॉडी में कोई भी ऑर्गेनिज्म आएगा, लाइक एज बैक्टीरिया हो गया, वायरस हो गया, ये उसके ऊपर क्या करते हैं, अटैक करेंगी और उसको खत्म करने का काम करती हैं। इसके अलावा blood के अंदर क्या पाया जाता है, अलग अलग टाइप की एंटीबॉडीज पाई जाती हैं, अलग अलग टाइप के इम्यूनोग्लोबुलिन्स पाई जाती हैं। और इनका क्या क्या काम होता है, अगर बाहर से कोई भी माइक्रो ऑर्गेनिज्म या कोई भी फॉरेन पार्टिकल अगर अपनी बॉडी में एंटर करता है तो ये उसको क्या कर देते हैं, किल कर देते हैं और अपने को कई सारी बीमारियों से बचाने का काम करते हैं।
तो यहाँ पे टोटल अपन ने अभी तक कितने फंक्शन पढ़ लिए, यहाँ पे छह फंक्शन यहाँ पे पढ़ लिए हैं। नेक्स्ट आ जाएगा टेम्परेचर रेगुलेशन। देखो blood क्या करता है, मेंटेन करता है अपनी बॉडी के अंदर एब्जॉर्प्शन और डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ हीट को, किसके द्वारा, अपनी बॉडी के द्वारा। तो नेक्स्ट यहाँ पे देखिएगा जो blood है वो अपनी बॉडी में हीट को या तो एब्जॉर्ब करेगा या उसको डिस्ट्रीब्यूट करता है पूरी बॉडी के अंदर और इस चीज को मेंटेन करता है। तो नेक्स्ट क्या काम किया, टेम्परेचर को रेगुलेट करने का काम करता है blood. नेक्स्ट फंक्शन वाटर का बैलेंस। Blood क्या करेगा, अपनी बॉडी के अंदर मेंटेन करता है, रेगुलेट करता है फ्लूइड के कंसंट्रेशन को अपनी बॉडी के अलग अलग कंपार्टमेंट के अंदर, जैसे कि आईसीएफ के अंदर और ईसीएफ के अंदर। आईसीएफ बोले तो इंट्रासेलुलर फ्लूइड या इंट्रासेलुलर कंपार्टमेंट में पाए जाने वाला फ्लूइड, और ईसीएफ एक्स्ट्रा सेलुलर फ्लूइड जो एक्स्ट्रा सेलुलर कंपार्टमेंट में पाया जाता है। तो blood क्या करता है, अपनी बॉडी में फ्लूइड को मेंटेन और रेगुलेट करने का काम करता है। अलग अलग बॉडी के कंपार्टमेंट बोल सकते हैं, चाहे थर्ड स्पेस हो, क्रेनियल हो, जहां पर भी फ्लूइड पाया जाएगा वहां पे उस वाटर को बैलेंस को बनाए रखने में काम करता है। टोटल अभी तक अपन ने यहाँ पे आठ फंक्शन पढ़ लिए हैं। नेक्स्ट आ जाएगा blood का फंक्शन होता है ऑस्मोटिक प्रेशर का, और ऑस्मोटिक प्रेशर कितना होता है, ऑस्मोटिक प्रेशर होता है नॉर्मल 25 mm ऑफ एच जी। क्या, 25 mm एफ जी। तो blood के अंदर क्या होता है, प्लाज्मा प्रोटीन्स पाई जाती हैं, और प्लाज्मा प्रोटीन क्या करती हैं, नॉर्मल ऑस्मोटिक प्रेशर को मेंटेन करने में हेल्प करती हैं। नेक्स्ट और लास्ट फंक्शन आ जाएगा blood का, blood क्लोटिंग। देखो blood क्लोटिंग जो अपन पूरा प्रोसेस पढ़ेंगे उसके अंदर मैं टोटल आपको आपको थर्टीन अलग अलग फैक्टर्स बताऊंगा। अब देखिएगा उसके अंदर ही एक इंपॉर्टेंट फैक्टर होता है जिसका नाम होता है फिब्रिनोजन, और फिब्रिनोजन क्या है, बहुत ही ज्यादा जरूरी होता है blood के कोगुलेशन के लिए। इसके अलावा ये क्या करता है, कन्वर्ट करने का काम करता है, किसके अंदर, फिब्रिनोजन किसमें कन्वर्ट हो जाता है, फिब्रिन में कन्वर्ट हो जाता है। इतना आपको समझ में आया। टोटल टेन फैक्टर हो चुके हैं यहाँ पे। अभी तक अपन ने यहाँ पे क्या-क्या पढ़ लिया है, blood का इंट्रोडक्शन पढ़ लिया, इंट्रोडक्शन के अलावा blood की प्रॉपर्टीज अपन ने यहाँ पे कवर कर ली, और प्रॉपर्टीज के अलावा फंक्शंस अपन ने यहाँ पर कवर कर लिए हैं। टोटल अभी तक अपने यहाँ पे दो से तीन टॉपिक यहाँ पे कवर हो चुके हैं। अब इसके बाद नेक्स्ट अपना जो टॉपिक आएगा, और नेक्स्ट टॉपिक पे पढ़ने से पहले यहाँ पर आपको एक चार्ट बता देता हूँ जिसमें आपको आसानी से समझ में आ जाएगा। जो अभी तक फंक्शन अपन ने पढ़े हैं उन्हीं फंक्शन को डिटेल में यहाँ पर अपन डिस्कस करेंगे। तो देखो वही सेम चीज, सबसे पहला फंक्शन ट्रांसपोर्ट करता है रेस्पिरेटरी गैसेज का, एसिड बेस बैलेंस बनाने का काम करता है, हार्मोन्स का ट्रांसपोर्टेशन करता है, प्रोटेक्टिव फंक्शन होता है, बॉडी के अंदर टेम्परेचर को रेगुलेट करने का काम करता है, वाटर को बैलेंस करता है और ऑस्मोटिक प्रेशर को मेंटेन करता है। ये सारे के सारे क्या हैं, blood के फंक्शन होते हैं। इन सब चीजों के बारे में आपको पता होना चाहिए। अब अपन यहाँ पे नेक्स्ट टॉपिक पढ़ेंगे कंपोजिशन ऑफ द blood के बारे में, ठीक है।